नमस्ते दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Satya Sanatan में। जब से UAE और इज़राइल का समझौता हुआ है, जो सामरिक समझौते हुए हैं, उसके बाद से जो सत्तावन इस्लामिक देश हैं उनके बीच में दो फाड़ हो चुकी है, यानी कि वो दो अलग अलग गुटों में बंट चुके हैं। कुछ ऐसे देश हैं जो चाहते हैं कि हम UAE के साथ जाएं, हम इज़राइल के साथ जाएं, जो तरक्की पसंद है और वास्तव में इस्लाम के जो घिसे पिटे जो नियम कायदे बने हुए हैं उनसे ऊपर उठ करके वो चाहते हैं कि अपनी अवाम को एक अच्छा फ्यूचर दे सके, जिसमें टेक्नोलॉजी हो, जिसमें शांति हो, जिसमें सुरक्षा हो। और दूसरी तरफ कुछ ऐसे मुस्लिम सनकी देश हैं जो चाहते हैं कि वो अपने कुरान और हदीस में जो इज़राइलियों, जो तेल अवीव के लोग, जो यहूदियों के खिलाफ आयतें लिखी हुई हैं, उनको हम शब्दशः सौ प्रतिशत सिद्ध करके दिखाएं और वो दिन ला करके दिखाएं कि जब किसी इज़राइल को कोई मुसलमान मारने के लिए दौड़ रहा होगा और वो इज़राइली भाग करके, वो यहूदी भाग करके पत्थर के पीछे छिप जाएगा, तो हदीस के अनुसार वो पत्थर खुद चीख चीख करके कहेगा कि एक यहूदी मेरे पीछे छिपा हुआ है, आ मोमिन इसको मार। इस तरीके की जहनियत रखने वाले देश और तरक्की पसंद मुस्लिम देश, इन दोनों के बीच में हम बात करेंगे और बात करेंगे पाकिस्तान की जो ऐसी तैसी हुई है इस समझौते के बाद में, उसके विषय में। इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए, ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों, आप लोगों को भी पता है कि UAE एक बिजनेस माइंडेड कंट्री है। आप लोगों को भी पता है कि जो मोहम्मद के असली वंशज हैं वो जॉर्डन में रहते हैं, पेट्रा में रहते हैं, ना कि UAE में रहते हैं। आप लोगों को भी पता है कि जो मक्का मदीना का जो कॉन्सेप्ट है, जो हज और उम्रा का कॉन्सेप्ट है, ये कॉन्सेप्ट है बिजनेस माइंडेड लोगों का। वो लोग जो चाहते हैं कि हज हो लेकिन 40 दिन यहाँ पर रह कर के लोग अपना पैसा इन्वेस्ट करें, खर्च करें, चाहे कुछ भी। उम्रा जिसकी ज़रूरत नहीं थी उसके लिए भी अब हज से भी ज़्यादा फैसिलिटीज़ दे करके लोगों को बुलाया जाता है। और मुसलमानों को बढ़ाने का प्रयास इसलिए किया जाता है ताकि वो जाएं और फिर प्रत्येक व्यक्ति प्रति वर्ष प्रत्येक हज के ऊपर पाँच छः लाख रुपए वहां जा कर के खर्च करे। वो लोग जो इस्लाम के लिए एक पैसा तक भी खर्च ना करते हों, सत्तावन में से तीस अधिक ऐसी कंट्रीज़ हैं जो जहां पर मुसलमानों की स्थिति बहुत ख़राब है, वहां पर पैसा नहीं देते हैं, केवल मस्जिदों के लिए, ताकि वहां पर मोमीन्स बैठ करके उनको हज के लिए प्रेरित करें और वहां पर उनका बिजनेस बढ़ सके। ऐसे लोग जो खुद सोने के टॉयलेट्स में रहते हैं, लेकिन मैंने बताया कि तीस से अधिक ऐसी कंट्रीज़ जहां पर मुसलमानों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है, वहां पर वो उनके रख रखाव, उनके बच्चों के लिए, उनके स्वास्थ्य के लिए, शिक्षा के लिए एक चवन्नी भी डोनेट नहीं करते हैं।
ऐसे में इन कंट्रीज़ का यदि आज की तारीख में इज़राइल के साथ में कोई समझौता होता है तो इसमें हमें चौंकने वाली कोई बात नहीं थी। इज़राइल के साथ में उस देश ने समझौता किया है जो सबसे बड़ी मस्जिद, जो इनकी मस्जिद हराम है, उसके संरक्षक हैं। उस वहाँ के राजा और प्रिंस ने वो समझौता किया है इज़राइल के साथ में। आप लोग भी जानते हैं कि इज़राइल यहूदी जो हैं वो सबसे बड़े दुश्मन हैं इस्लाम के, इनके अनुसार। लेकिन हमें भी जानते हैं कि इज़राइल जो है वो तरक्की पसंद देश है और वो अपने साथ आने वाले प्रत्येक देश का स्वागत करता है, चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। इज़राइल ने यहाँ पर UAE के साथ में जो समझौता किया है उसमें उसके सामरिक समझौते भी हैं, उसके सुरक्षा संबंधित समझौते भी हैं और टेक्नोलॉजी के समझौते भी हैं। आप सभी को भी पता है कि इन फ्यूचर यह जो तेल आदि है ये ख़त्म हो जाएगा और जितनी भी अरब कंट्रीज़ हैं ये भूखे मरने और सड़ने वाली हैं। यह जो चरम दिखाई दे रहा है आपको इस्लाम का, जो कहते हैं कि फास्टेस्ट ग्रोइंग बना हुआ है इस टाइम, ये फास्टेस्ट ग्रोइंग नहीं, ये फास्टेस्ट ब्रीडिंग है। यदि आप UAE में जाकर के देखेंगे, यदि आप जितने भी विकासशील या विकसित इस्लामिक कंट्रीज़ हैं वहाँ पर आप देखेंगे तो वहाँ पर आप ये पाएंगे कि वहाँ के मुसलमानों के बच्चे बहुत कम कम पैदा होते हैं। जबकि ये जितने भी एशियन कंट्रीज़ हैं या गरीब मुस्लिम देश हैं वहाँ पर ये बीस बीस बच्चे पैदा करने के लिए प्रेरणा करते हैं। इन लोगों ने जो समझौता किया है उसमें आने वाले भविष्य में बहरीन और ओमान आने वाले हैं। आने वाले भविष्य के अंदर, क्योंकि टर्की के साथ में बहुत बड़ी दुश्मनी मोल ले चुका है इस टाइम पर जॉर्डन, वो भी हो सकता है इजराइल के साथ में आए और कुछ और देश हो सकते हैं जो इजराइल के साथ में जाएंगे। ऐसी स्थिति में पाकिस्तान ने जो उड़ता तीर होता है वो तो दुनिया लेती है, लेकिन पाकिस्तान ने उड़ता हुआ भाला ले लिया है। जो तेल के ऊपर रिबेट मिलती है उसका 3.2 अरब डॉलर पाकिस्तान के ऊपर अभी बकाया था। 3 अरब डॉलर जो अभी तक भीख में दे चुका था UAE पाकिस्तान को, वो मिलाकर के 6.2 अरब डॉलर पाकिस्तान के ऊपर रकम बकाया है UAE की। लेकिन यहां पर विदेश मंत्री पाकिस्तान का जो बड़बोला मंत्री है शाह महमूद कुरैशी, जहां एक तरफ पाकिस्तान 14 अगस्त को अपना स्वतंत्रता दिवस मना रहा था, वहीं दूसरी तरफ यहां इजराइल और UAE का समझौता हो रहा था। और इसने भड़क करके यहां पर क्या कहा कि UAE जो है वो अपनी औकात से बाहर निकल रहा है। एक तरफ तो उसने ओआईसी की मीटिंग नहीं बैठाई, उस ओआईसी की मीटिंग में जहां पर भारत ने 370-35 से हटा करके कश्मीर को संपूर्ण भारत के साथ में जोड़ लिया है, वहां पर हमारे कश्मीरी मुस्लिम भाइयों के साथ में जो ज्यादती हो रही है उसके ऊपर जो हमें मीटिंग करनी थी, UAE ने सबसे पहली चीज़ तो उसको रोक लिया है। दूसरी चीज़ ये कि उसने सभी मुस्लिम देशों को भी रोका हुआ है कि वो पाकिस्तान के ऊपर कुछ कमेंट कर सके।
पाकिस्तान के विदेश मंत्री ने कहा कि यहां पर UAE को ओआईसी की मीटिंग बुला करके यह तय करना चाहिए था कि उन सभी लोगों का कश्मीर के ऊपर स्टैंड क्या है। इसके बदले UAE उसकी बात तो क्या सुनता, उसने तुरंत फरमान जारी किया और उसने कहा कि पाकिस्तान मेरी अलग-अलग किस्तों में एक-एक अरब डॉलर की जो मेरी रकम मैंने दी हुई है वो वापस करना शुरू कर दे, और सबसे पहली जो किस्त है वो एक अरब डॉलर की जल्दी से जल्दी दे। यानी कि एक तरफ तो पाकिस्तान वो कंट्री जिसके हाथ में अभी फिलहाल भीख का कटोरा थमा हुआ है, दूसरी तरफ उसका सबसे बड़ा सपोर्टर और सबसे बड़ा डोनर कंट्री खुद कह देता है कि मेरा पैसा वापस करो। इस थुका फजीती होने के बाद में, इस छीछा लेदर होने के बाद में जो वहाँ का सेना अध्यक्ष है पाकिस्तान का बाजवा, वो कमर बाजवा पहुंचता है सीधे UAE माफ़ी मांगने के लिए, लेकिन यहाँ पर ना वहाँ के राजा और ना वहाँ के प्रिंस कमर बाजवा से मिलते हैं, बल्कि कमर बाजवा उनसे मिले बिना ही ऐसा का ऐसा ही मुंह लेकर के वापस पाकिस्तान आ जाता है। यानी कि ये वो पाकिस्तान है जो 15 अगस्त के दिन, जो 5 अगस्त के दिन अपने टीवी चैनल्स को हैक होने से नहीं बचा सकता। उसे खुद के चैनल्स के ऊपर भगवान श्री राम की फोटो चलती है, वहां लिखा जाता है कि भगवान राम हम आएंगे, लाहौर और कराची में भी मंदिर बनाएंगे। वो पाकिस्तान जो अपने छोटे-छोटे चैनल्स को हैक होने से नहीं बचा सकता, वो पाकिस्तान भारत के विरोध करने हेतु ओआईसी को डांट पिला रहा है, अपने बाप UAE को आंखें दिखा रहा है, खुद का भीख का कटोरा छूट नहीं रहा है और आंखें तरेर रहा है। ऐसे में उसको जो लात पड़ी है वो काबिल गौर है। लेकिन यहां पर पाकिस्तान का साथ देने वाले देशों की भी कमी नहीं है। यहां पर सबसे पहले उठ करके आया है टर्की। कौन सा टर्की? वही टर्की जिसके ऊपर मैंने पिछले दिनों आप लोगों को बताया था कि टर्की में फिलहाल भारत के खिलाफ क्या-क्या चीजें चल रही हैं। पाकिस्तान को सपोर्ट करने वाला टर्की, जिसने भारत में हमला करने के लिए पाकिस्तान को अपने जेट्स तक दिए थे, ये वही टर्की है जो अपने यहां पर चर्चेस को तोड़-तोड़ करके मस्जिदें बना रहा है। ये वही टर्की है जिसका कि इजराइल, जिसका कि अमेरिका के साथ में बहुत पुराना दुश्मनी चली आ रही है। यहां एक तरफ जहां इजराइल और UAE के साथ में समझौते को अमेरिका सपोर्ट करता है, भारत सपोर्ट करता है, वहीं पर दूसरी तरफ टर्की और ईरान कहते हैं कि ये हमारे मुसलमान भाइयों की पीठ में छुरा भोंकने का काम UAE ने किया है। मैं पिछले दो साल से बता रहा हूं कि अगर तुमने यही चीज़ देखनी है तो UAE तुम्हारी पीठ में एक हज़ार साल से भी ज़्यादा हो चुके हैं, पीठ में छुरा भोंक रहा है, क्योंकि उसको अपने बिजनेस से मतलब है। और जितने भी अरब कंट्रीज हैं ना, उन सबको अपने बिजनेस से मतलब है। यहाँ एक तरफ जहाँ फ़िलिस्तीन, जो कि इज़राइल से इसकी सीमाएं सटी हुई हैं और इज़राइल फ़िलिस्तीन की हमेशा लड़ाई रहती है, जहाँ पर इस्लाम का नाम लेकर के सत्तावन के सत्तावन कंट्रीज़ इकट्ठे होने की कोशिश में रहती हैं और कहती हैं कि हम इज़राइल को आज नहीं तो कल फतेह कर लेंगे।
इस पॉइंट को लेकर के सारा जो इस्लामिक राष्ट्र है वो दो फाड़ में बट चुका है। ये लोग जो भारत में बैठे हुए भिखारी लोग हैं, ये किराएदार लोग कहते हैं कि हमारे सत्तावन देश हैं, लेकिन उन सत्तावन देशों को यदि आप कभी अकेले इकट्ठे बैठे हुए देख लें आज की तारीख में तो हमें भी बता देना। ओआईसी में पाकिस्तान को लात मार करके बाहर निकाल दिया गया था और उसमें भारत को प्रतिनिधि के रूप में बुलाया गया था। ये लोग, ये सारी बातें आप भी जानते हैं। इसी ओआईसी में सत्तावन देश जो हैं वो खड़े होकर ये नहीं कह सकते कि हाँ पाकिस्तान सही कह रहा है कि कश्मीर का विलय जो भारत की तरफ हुआ है, एक संपूर्ण राष्ट्र का जो गठन अभी फिलहाल हुआ है तीन सौ सत्तर हटाने के बाद में, वो गलत है, वो कह ही नहीं सकते। तो भारत में बैठे हुए जो किराएदार हैं, ये जो आपको गिद्दड़ भभकी बताते हैं, दिखाते हैं, इनकी कोई वैल्यू नहीं रह जाती है। इनकी वैल्यू सिर्फ इतनी है जितनी कि सत्तावन देशों के बीच में पाकिस्तान की वैल्यू है, यानी कि एक खुजली भरे कुत्ते से ज़्यादा कुछ नहीं है जिसको लाठी मार करके भगाया जाता है। वो भौंक सकता है लेकिन उसकी सुनता उसकी बिरादरी का भी नहीं है। तो इस तरीके से हमें आज पता लगता है कि एक तरफ है अमेरिका, यूएई, जो कि अमेरिका यूएई पहले से ही बहुत अच्छे दोस्त हैं, इज़राइल एक साथ आ गया है, बहरीन और ओमान आ गया है, और इन फ्यूचर इसमें जॉर्डन भी शामिल होगा और कुछ और भी देश होंगे जिसमें हमें शामिल होते हुए दिखाई देंगे। ये होगी एक शक्ति, और दूसरी तरफ होंगे वो आतंकी संगठन जिसमें कि ईरान होगा, इराक होगा, टर्की होगा, पाकिस्तान होगा। वो लोग जो अभी भी कोहनी और घुटनों के बल छिलते छिलाते चल रहे हैं, वो लोग होंगे। भविष्य में देखना होगा कि इस छीछा लेदर का कि जो परिणति है वो क्या होगी, और हम देखना चाहेंगे, ये देखने लायक होगा कि जो भारत के किराएदार हैं उनका स्टैंड क्या होगा। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। सत्तावन देशों की दो फाड़ पर आपका क्या कहना है, आपके क्या कमेंट्स हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में आकर के अवश्य बताएं। और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को, जिसका लिंक मैं नीचे दे रहा हूं, उसको ज्वाइन करना ना भूलें। दस मिनट प्रतिदिन दे करके हमारे इन वीडियोस को, कंटेंट्स को, जो भी आपको अच्छी लगे, अपने मित्रों के साथ में शेयर अवश्य करेंगे। मेरे संग बोलिए सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे मातरम।